हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एजुकेशनल ग्रुप ऑफ उत्तराखंड में। आज हम पढ़ेंगे ऐतिहासिक घटनाएँ जो कि उत्तराखंड के ग्रुप सी व ग्रुप बी से संबंधित जितनी भी पोस्टें हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा कि दोस्तों इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट व लाइक करें, जिससे कि मैं नई नई वीडियो के साथ आप लोगों को नई वीडियोज़ प्रेषित करता रहूँ। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। प्रथम गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1930 में। किस वर्ष दोस्तों? 1930 में। द्वितीय 1931 और तृतीय 1932। इनकी तिथि इतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितना इनका ईयर इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1903 और एकमात्र व्यक्ति जिसने तीनों में सम्मेलन किया था वे थे दोस्तों बी आर अंबेडकर। गांधी जी ने मात्र सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। खेड़ा सत्याग्रह किस वर्ष हुआ दोस्तों? खेड़ा सत्याग्रह 1918 में हुआ था गुजरात के अहमदाबाद में। और पहला कौन सा था दोस्तों? पहला था 1917 में चंपारण सत्याग्रह। रामकृष्ण परमहंस किसके गुरु थे दोस्तों? तो ये स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। इन्हीं के नाम पे दोस्तों इसने, इन्होंने स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण परमहंस मिशन की स्थापना की थी। 1902 में एंड्रयू फ्रेजर के संचालन में किसने पुलिस विभाग की स्थापना की थी दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये की थी लॉर्ड कर्जन ने, क्योंकि 1902 में किसका कार्यकाल था? लॉर्ड कर्जन में। और 1905 में क्या होता है दोस्तों? बंगाल विभाजन की तिथि की घोषणा हो जाती है, वो भी किसके कार्यकाल में? लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में। इसका इंग्लिश वर्जन भी लिखा है दोस्तों मैंने, जो इंग्लिश मीडियम के वे पढ़ सकते हैं। भारत में किसको पश्चिमी शिक्षा का जनक कहा जाता है दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट, कंफ्यूज मत होइएगा। पश्चिमी शिक्षा का जनक कहा जाता है दोस्तों लॉर्ड विलियम बेंटिक को, जो हमारे पहले गवर्नर जनरल थे, पहले गवर्नर जनरल थे। और यदि भारतीय की बात की जाए, कौन भारत पश्चिमी शिक्षा का जनक है दोस्तों? तो ये थे राजा राम मोहन राय। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन आ गया है दोस्तों, 1931 में हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ था दोस्तों? 9 अगस्त सन 1942 को यह शुरू हुआ था दोस्तों। और आपने ये बताना है दोस्तों कि जो भारत छोड़ो आंदोलन था वह किस मैदान से शुरू हुआ था और जो भारत छोड़ो आंदोलन है यह नाम किसने दिया था। इसके बाद दोस्तों तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932। इसी समय हम देख सकते हैं दोस्तों जो सांप्रदायिक कम्युनल अवार्ड्स थे वो उस डिस्ट्रीब्यूट हुए थे, वो किससे संबंधित थे दोस्तों? वे दलित वर्गों से संबंधित थे। भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना, भारतीय राष्ट्रीय संघ है दोस्तों। Indian National Union was formed in 1884 by A O Hume. A O Hume द्वारा ही इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई थी 28 दिसंबर सन उन्नीस को, जो कि मुंबई में संस्कृत तेजपाल कॉलेज में की गई थी। पहले दोस्तों इसका आयोजन पुणे में होना था, लेकिन पुणे में प्लेग फैल गया था, इस कारण जो इसका पहला अधिवेशन था वह मुंबई में आयोजित किया गया। देख सकते हैं दोस्तों, इसके आज जो दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, किसने यह नारा दिया था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक। ग्रुप सी में दोस्तों कुछ ज्यादा टफ हिस्ट्री नहीं आती है, यह कम से कम पाँच से दस बार क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, किसने नारा दिया था। लाहौर अधिवेशन किस वर्ष आयोजित हुआ दोस्तों? तो यह उन्नीस सौ उनतीस में आयोजित हुआ था। किस नदी के तट पे? रावी नदी के तट पे दोस्तों। जब आपने भी सुना होगा कि झंडा फहराया जाता है, वही यह लाहौर अधिवेशन से ही संबंधित है। और जवाहरलाल नेहरू जी थे, वे पाँच बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। ये मोतीलाल नेहरू जी के बेटे थे। और नोट करने वाली बात यह है दोस्तों, ग्यारह बार इन्हें नोबेल पुरस्कार के लिए नामित किया गया, ग्यारह बार। वेयर एज महात्मा गांधी जी को मात्र पाँच बार नामित किया गया और ना नेहरू जी को मिला और ना गांधी जी को मिला। नोट करने वाली बात है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस वर्ष दो भागों में विभाजित हुई दोस्तों? तो यह उन्नीस सौ सात, तो बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों, 1907 कौन सा अधिवेशन था दोस्तों? ये तेईसवां अधिवेशन था कांग्रेस का। 1907 सूरत अधिवेशन। This session was headed by, किसने अध्यक्षता की थी? रास बिहारी घोष साहब ने। गांधी इरविन समझौता कब हुआ दोस्तों? तो यह हुआ था 5 मार्च सन 1931 में। इसे दिल्ली पैक्ट भी कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों अंतिम क्वेश्चन है जो असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ दोस्तों? 1 अगस्त 1920। और नोट करने वाली बात क्या है दोस्तों कि इसी दिन बाल गंगाधर तिलक, जो कि भारतीय अशांति के जनक कहे जाते हैं, की मृत्यु हो गई थी। यदि दोस्तों आप इतिहास में रुचि रखते हैं तो आपने बताना है कि बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसने कहा। और दोस्तों ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियोस पाने के लिए जरूर सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करें educational group of Uttarakhand. Thank you.